देश के उद्योग जगत को झकझोर देने वाली खबर कल शाम आई है, जब यह पुष्टि हुई कि दिग्गज उद्योगपति और टाटा समूह के पूर्व अध्यक्ष रतन टाटा का निधन हो गया। छियासी वर्षीय रतन टाटा ने मुंबई में आखिरी सांस ली। उनके निधन के साथ भारतीय उद्योग और समाज सेवा के क्षेत्र में एक युग का अंत हो गया है।
रतन टाटा न सिर्फ एक शानदार व्यवसायी थे, बल्कि वे मानवीय मूल्यों के प्रतीक थे। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने वैश्विक पहचान बनाई और भारत को दुनिया के मानचित्र पर मजबूती से स्थापित किया। रतन टाटा का जीवन भारतीय उद्योग जगत के लिए प्रेरणा का स्रोत रहा है। उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में टाटा समूह की कमान संभाली और अपने बेहतरीन नेतृत्व से Tata Motors, Tata Steel, Tata Consultancy Services जैसी कंपनियों को दुनिया की प्रमुख कंपनियों में शुमार किया। उनकी अगुवाई में भारत में सबसे सस्ती कार टाटा नैनो का सपना साकार हुआ और उन्होंने प्रतिष्ठित विदेशी ब्रांड्स जैगवार और लैंड रोवर का अधिग्रहण कर भारतीय उद्योग को वैश्विक पहचान दिलाई। व्यापार के क्षेत्र में अव्वल होने के बावजूद रतन टाटा हमेशा समाज की सेवा में अग्रणी रहे हैं। उनकी परोपकारी दृष्टि ने शिक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण के क्षेत्रों में उल्लेखनीय योगदान दिया है। उन्होंने अपनी अधिकांश संपत्ति को समाज के कल्याण के लिए समर्पित कर दिया, जिससे वह सिर्फ उद्योग जगत के ही नहीं बल्कि मानवीयता के भी प्रतीक बन गए। देश विदेश के तमाम दिग्गज नेताओं और उद्योगपतियों ने उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि रतन टाटा का निधन देश के लिए अपूरणीय क्षति है। उन्होंने न केवल भारतीय उद्योग को नई दिशा दी, बल्कि वे एक महान मानवतावादी भी थे। उनका योगदान सदैव याद किया जाएगा। रतन टाटा के सरल जीवन और महान विचारों ने उन्हें भारतीय समाज में एक आदर्श व्यक्तित्व बनाया है। उन्होंने हमेशा यह सिखाया कि व्यवसाय सिर्फ मुनाफा कमाने के लिए नहीं, बल्कि समाज की सेवा के लिए भी होता है। उनके निधन से न केवल टाटा परिवार बल्कि पूरा देश शोक में डूबा हुआ है। रतन टाटा की विरासत आने वाली पीढ़ियों के लिए एक मार्गदर्शक बनी रहेगी और उनका नाम सदैव सम्मान के साथ लिया जाएगा। अलविदा Ratan Tata. Bureau report, INBCN news.